नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel advocate Jagjeet Kumar Bhatt में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। और आज हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों वायरल बॉय सोनू के विषय में, किस तरीके से आदरणीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी के आंखों में आंखें डाल करके बहुत सहानुभूति तरीके से बिहार के दो व्यवस्थाओं पर सवाल पूछ डाले उस, उस लड़के ने, छोटे से पांच साल के छोटे से फाइव क्लास के बच्चे पढ़ने वाले ने कहा। पहला क्वेश्चन था उसका कि सर हमारी मदद की जाए, मुझे पढ़ना है। उसने कहा कि सर मैं इसलिए नहीं पढ़ पा रहा हूं क्योंकि मेरे पिताजी जो पैसा कमा कर लाते हैं उसका शराब पी जाते हैं। यानी कि दोस्तों उसने ये भी बता दिया और ये दिखा दिया आदरणीय Nitish Kumar जी को कि भैया आपके क्या जो शिक्षा व्यवस्था और आपके क्या जो शराबबंदी कानून है एकदम से फेलियर है। एक छोटे से बच्चे ने बता दिया दोस्तों। अब दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं कि जो वायरल बॉय सोनू है, इतना होल हंगामा और उसकी जब वीडियो वायरल हो गई तो उसके पश्चात क्या हुआ दोस्तों। सबसे बड़ा बात दोस्तों कि लड़के ने बहुत हिम्मत दिखा करके और निश्चित ही निश्चित रूप से प्रकृति का कोई उस लड़के पर कृपा होगी, जिस तरीके से उसने आदरणीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar जी से एक सवाल पूछ डाला, कहा कि मुझे पढ़ने की व्यवस्था की जाए और चूंकि मैं आईएएस ऑफिसर बनना चाहता हूं, और उन्हें उसने कहा कि जो पिताजी मेरे पैसे लेकर के आते हैं वो दारू पी जाते हैं। अब दोस्तों सवाल यह है कि उस वीडियो की उस ब, उस बच्चे की वीडियो जो है देखते देखते वायरल हो जाती है। वायरल होने का परिणाम आप जैसा कि दोस्तों जानते होंगे। और एक बात समझिए दोस्तों कि उसने एक केवल Nitish Kumar जी को भी आईना नहीं दिखाया दोस्तों, उन्होंने बिहार के उन तमाम बीजेपी के भी नेताओं को आईना दिखा दिया जिस पर वो अपना पीठ थपथपाते हैं कि बिहार में शिक्षा व्यवस्था सही है, बिहार में शराबबंदी कानून जो एकदम पूर्ण रूप से लागू है। अब एक एक व्यक्ति को किसी को आईना नहीं दिखा दिया, उन सबको आईना दिखा दिया और हमको आपको सबको आईना दिखा दिया। उसमें भी मैं दोस्तों बात करूंगा कि कैसे हमको और आपको आईना दिखा दिया कि हमारे यहाँ जो शिक्षा व्यवस्था है एकदम से डल है। और शिक्षा व्यवस्था डल होने का परिणाम है दोस्तों कि आज जो है बच्चे मुख्यमंत्री के सामने बहुत ही गजब तरीके से सवाल पूछ लेते हैं कि सर मुझे पढ़ने की व्यवस्था की जाए। दोस्तों सिलसिला शुरू हो जाता है जैसे ही वीडियो वायरल हो जाती है, जैसा कि आप जानते होंगे। उसके बाद सोनू के घर पर मिलने के लिए बहुत सारे नेता पहुंचते हैं। नेता पहुंचते हैं सुशील कुमार मोदी जी, तेजस्वी Tej Pratap Yadav जी, बहुत सारे Papu Yadav, Chirag paswan, सोनू सूद, बहुत सारे लोग हेल्प करने के लिए आगे आ जाते हैं। लेकिन सवाल यह है दोस्तों सबसे बड़ा कि क्या वैसे भी दोस्तों आप जानते होंगे नेता कहां जुटता है, नेता वहां जुटता है जहां भीड़ जुटती है। उस लड़के के वायरल वीडियो हुई तो वह लड़के के घर पहुंच गए पहुंच गए तो उस वीडियो पे चर्चा होने लगी और उनका भी चर्चा होने लगा, चूंकि आईने के सामने दिखना है। लेकिन क्या इन नेताओं ने कभी सवाल पूछा बिहार के शिक्षा व्यवस्था पे? <coughs> क्या इन नेताओं ने कभी पब्लिक डिबेट किया बिहार के शिक्षा व्यवस्था पे? और उन तमाम यूट्यूबर्स से भी मेरा सवाल है दोस्तों, और उन तमाम जो भी मीडिया कर्मी है उनसे भी सवाल है, क्या एक दिन अपने चैनल में बैठ करके बिहार के शिक्षा व्यवस्था पे बात की? क्या बिहार में कभी चुनाव होते हैं तो शिक्षा कोई मुद्दा बनता है? नहीं दोस्तों, बिहार में अगर शिक्षा बिहार में शिक्षा कभी चुनाव का विषय ही नहीं बनता है, विषय बिहार में शिक्षा बनता है तो बिहार में जाति बन जाती है यहाँ की मुद्दा। कोई क्यों यहाँ के मूल मुद्दों पे जो बेसिक बेसिक मुद्दे हैं वो गौण हो जाते हैं, जाति हावी हो जाती है। इस चीज को स्वीकार करना होगा हम सबको, हमको, आपको, सभी तमाम लोगों को। और एक छोटे से बच्चे ने ये भी बता दिया कि मुझे पढ़ना है और मुझे पढ़ने की व्यवस्थाएं नहीं है। सोचिए दोस्तों कि 35 लाख बच्चे आज गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ते हैं बिहार में, क्या उनके लिए एक सरकार व्यवस्थाएं नहीं कर पाई? नो डाउट दोस्तों कि बिहार से जब Nitish Kumar जी आए थे तो उन्होंने काम नहीं किया, उन्होंने किया दोस्तों काम। उन्होंने बिहार में जो टीचर्स नहीं थे वो टीचर्स रिक्रूट किया, उन्होंने जो बिल्डिंग्स नहीं थी स्कूल्स की उन्होंने बिल्डिंग उपलब्ध कराई। लेकिन दोस्तों <coughs> सॉरी, लेकिन जो उन्होंने बिल्डिंग बना देने से और ऐसे शिक्षकों की जो रिक्रूटमेंट किया जहां शिक्षक की शिक्षक का रिक्रूट करने वाला कौन था? मुखिया था। वो ऐसे मुखिया थे जो दबंग और बहुत से करप्टेड लोग थे जो पैसे लेकर के ऐसे लोगों की ऐसे लोगों की वैकेंसी में एंट्री ले ली जो पढ़ाने के योग्य ही नहीं थे। तो हमारा शिक्षा व्यवस्था क्यों ना खराब हो दोस्तों, क्यों ना छोटे बच्चे सवाल पूछे, क्यों ना यहाँ के जितने भी <coughs> लोग हैं बाहर जाते हैं तो क्यों शिक्षा व्यवस्था पे सवाल क्रिएट हो जाता है? क्यों? इसीलिए क्योंकि जानते हैं वो कि बिहार में शिक्षा व्यवस्था, क्वालिटी ऑफ education, इस बच्चे ने एक बहुत बड़ी बात कही दोस्तों कि बिहार में क्वालिटी ऑफ education डल है, quality of education and quantity of education. दोस्तों आप मेरी वाली वीडियो जो <coughs> दोस्तों जो मेरी वीडियो है शिक्षा व्यवस्था पे, मैं इस अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक डाल दूंगा इसमें, उसके लिंक आप देखिएगा दोस्तों। मैंने उसमें नीति आयोग की रिपोर्ट की चर्चा की थी और बताया था कि किस तरीके से बिहार जो है नीति आयोग आयोग की रिपोर्ट में नीचे से जो है टॉप कर जाता है, तब कोई मीडिया वाला नहीं दिखाता है, तब कोई नेता नहीं बोलता है और तब कोई सवाल पूछने वाले लोग पैदा नहीं होते हैं। और आज एक बच्चे की वीडियो वायरल हो जाती है तो सारे लोग शिक्षा के ऊपर आ जाते हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी ताजुब के बाद जब नेता जुटता, जब सभी नेता वहां जुटते हैं तो कोई कहता है कि मैं आपका मैं सोनू का एडमिशन जो है केंद्रीय विद्यालय में करा दूंगा, कोई कहता है कि मैं नवोदय विद्यालय में करा दूंगा, कोई कहता है कि सैनिक विद्यालय में करा दूंगा, कोई ये कहता है कि मैं प्राइवेट स्कूल में करा दूंगा, कोई ये कहता है कि मैं किसी बड़े बोर्डिंग स्कूल में नाम लिखवा दूंगा। अरे बिहार के नेताओं सुनो, मैं तुम लोगों से कहता हूं कि क्या तुमने बात की बिहार में शिक्षा व्यवस्था के विषय में? क्या बात की तुमने 35 लाख लोगों, 35 लाख बच्चों के विषय, भविष्य के विषय में? याद रखना हमारा भविष्य सुरक्षित नहीं है। आने वाले बिहार में कोई परिवर्तन नहीं होने वाला है दोस्तों। मैं ये डंके की चोट पर कह सकता हूं। मैं ये इसलिए बात कह रहा हूं क्योंकि बिहार में जो बच्चे हैं वो उनके पास लैक ऑफ फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है जिसके चलते वो बाहर जा सके और पढ़ सके। ये सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि इस तरह के शिक्षा व्यवस्था से बहुत बड़े प्रश्न चिन्ह खड़ा होते हैं। नो डाउट दोस्तों कि इन्होंने कुछ नहीं किया शिक्षा की व्यवस्था के लिए, लेकिन क्वालिटी ऑफ education और क्वांटिटी ऑफ education में इन्होंने कुछ नहीं किया। ये सवाल जो है बच्चे ने सवाल पूछ लिया दोस्तों। लड़का <coughs> लड़का जो बोला सीएम से कि अगर उसकी वीडियो देखेंगे बहुत सारी, मैंने एक वीडियो देखी जिसमें <coughs> वो लड़का बोल रहा है कि Nitish Kumar जी तो ठीक है, उनके अधिकारी जो है ग्राउंड पे अच्छे से काम नहीं किया। तो मान लिया जाए दोस्तों, मैं तो ये बहुत दिन से कहता हूं, मेरे जितने भी लोग हैं मैं उनसे सबसे कहता रहता हूं, बिहार में ब्यूरोक्रेसी इतनी हावी है, इतनी हावी है कि नेता नेताओं को ब्यूरोक्रेट्स चला रहे हैं। यकीन नहीं आता है यहाँ पे कौन नेता है और कौन ब्यूरोक्रेट्स है, क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स से सवाल पूछने की हिम्मत यहाँ की जनता में नहीं है। वो इसलिए नहीं है क्योंकि आप एजुकेटेड नहीं है। वो जनता का नौकर है, लेकिन जनता को यह नहीं मालूम है कि वो हमारे लिए वहां बैठा हुआ है। रही बात नेताओं की दोस्तों, तो नेता इतने वेल क्वालिफाइड नहीं है कि वो अधिकारियों से सवाल पूछ सके। लड़के ने भी कहा है कि वीडियो वीडियो एक वीडियो में उसने कहा कि वो, वो ठीक है, अधिकारी ठीक नहीं है। तो आखिर अधिकारी ठीक कैसे होंगे? आखिर पॉलिसी मेकर कौन है दोस्तों? पॉलिसी मेकर यहाँ के नेता है, लेकिन ये मान लिया जाए कि नेता यहाँ के पढ़े लिखे नहीं है, जिसके चलते अधिकारी उनको चरा रहे हैं। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं दोस्तों, बहुत ऐसे इंसिडेंट बिहार में आपको आए दिन देखने को मिल जाएंगे जहां अधिकारी जो है नेताओं की बात नहीं सुनते हैं और आप पॉलिसी मेकर हैं, आपको ये नहीं मालूम है। याद रखें, पॉलिसी मेकर्स में पॉलिसी जो पॉलिसी बनाने योग्य हैं उनको लेकर के आप आए, ना कि ऐसे छुट भैया नेता को लेकर के आ जाए जिसको खुद ही एजुकेशन उसने नहीं ली है और बाद में वो एजुकेशन मिनिस्टर बन जाता है। दोस्तों <coughs> मैं आप सभी को एक सवाल पूछना चाहता हूं। बिहार में कभी आप देखे होंगे कि किस शिक्षा व्यवस्था पर सवाल नहीं क्रिएट की जाती है। बिहार में शिक्षक की हालत एकदम पतली है। क्यों है? क्यों शिक्षक पढ़ाना नहीं चाहता है? हालांकि सोनू के जो वीडियो एक वायरल हुई है उसमें एक उनके जो इंग्लिश के टीचर हैं, उनके इंग्लिश के टीचर्स में लैंग्वेज की उनकी प्रॉब्लम रही है, वो नहीं हुई है। दोस्तों उसका दोषी कौन है दोस्तों? उसका दोषी हम और आप है दोस्तों। क्यों मैं हम और आप हैं दोस्तों? इसका रीजन है क्योंकि जिस समय ये वीडियो, जिस समय उनका रिक्रूटमेंट प्रोसेस होगा, निश्चित रूप से कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं से झोल झाल करके और वो रिक्रूट होकर के आ गए होंगे। अब सवाल ये है दोस्तों कि इन मूल मुद्दों पे, जो जड़ों पे सवाल है, ग्रास रूट लेवल पे सवाल कोई नहीं पूछ रहा है दोस्तों। बिहार के लड़के, एक लड़का पढ़ जाएगा, मान लिया कि एक लड़का इसको किसी बड़े स्कूल में पढ़ लेगा या आईएएस ऑफिसर बन जाएगा, क्या बिहार की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी? नहीं होगी, कभी भी नहीं होगी। उन पैंतीस लाख लोगों, उन पैंतीस लाख बच्चों के विषय में सोचें जिसका जिसका भविष्य अधर में लटका हुआ है। क्या एक सोनू के पढ़ जाने से पूरे बिहार के बच्चे पढ़ जाएंगे? अगर पढ़ जाते हैं तो अच्छा है, सोनू को आप सभी नेता मिलकर के पढ़ा दें। लेकिन मैं उन नेताओं से भी कहना चाहता हूं कि कभी आप जाएं सरकारी स्कूलों में और पता करें कि क्या वहां पे व्यवस्थाएं हैं। आपको जान करके ताजुब होगा, वहां व्यवस्थाएं कुछ नहीं है। और उस तो बात छोड़िए दोस्तों, ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट ने तो कई मर्तबा कहा, बिहार बिहार के शिक्षा व्यवस्था को कई मर्तबा आईने दिखाया और कहा कि बिहार के कोई कोई किसी भी अधिकारी का बच्चा सरकारी स्कूल में पढ़ने नहीं जाता है। जानते हैं दोस्तों, बिहार की एजुकेशन व्यवस्था ठीक हो जाएगी जिस दिन सरकारी स्कूल जिस दिन सरकारी स्कूल में सरकारी स्कूल में इन जितने सारे अधिकारी हैं उनके बच्चे पढ़ने लगे, अपने आप व्यवस्थाएं सही हो जाएंगी। लेकिन यहां पर अधिकारी का बच्चा कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ता है और एक गरीब गुरबा का बच्चा जो है सरकारी स्कूल में पढ़ता है, और सरकारी स्कूल को दोस्तों अभिशाप माना जाता है, यहाँ पे अभिशाप माना जाता है।
दोस्तों यहां पे आरटीई एक्ट है, राइट टू education एक्ट 2009, वो भी जो है फेलियर हो चुका है। उसका इंप्लीमेंटेशन के लिए honourable supreme court of India ने कई मर्तबा कहा कि आप इस व्यवस्था को लागू कीजिए। आप जैसा कि जानते होंगे कि आरटीई एक्ट के अंतर्गत जब लगभग छह से छह से चौदह साल के बच्चों को फ्री ऑफ education देना है। क्या व्यवस्थाएं मिली, क्या बुक्स मिली, और बुक्स मिली तो क्या क्वालिटी ऑफ टीचर और क्वांटिटी ऑफ टीचर्स की वेल क्वालिफाइड टीचर्स आपने रिक्रूट किया नहीं किया? क्यों? क्योंकि उसमें आपकी बहुत बड़ी पॉलिटिक्स है। और चूंकि याद रखिएगा दोस्तों, मेरे बात जाते जाते मैं एक बात बहुत बड़ा आपको बताने जा रहा हूं, नेता क्यों नहीं पढ़ाना चाहता है, सरकारी स्कूल में व्यवस्थाएं क्यों नहीं ठीक होना चाहती है? वो इसलिए नहीं ठीक होना चाहते हैं कि आप जब तक अनपढ़ रहेंगे तभी उनके रैलियों में भीड़ लगाते रहेंगे, पढ़े लिखे हो जाएंगे तो क्वेश्चन पूछना शुरू करेंगे अधिकारियों से, अपने जितने नेता हैं उनसे। तो इसीलिए ये नेता जो है आपको पढ़ने ही नहीं देना चाहते हैं। ये बात वही हो गई दोस्तों जो फार्मर्स की है, फार्मर्स के अकाउंट में खाते में पैसे डाल दिए जाते हैं ताकि फार्मर जो है सवाल पूछ ना सके, और वही छः हज़ार रुपये जो है उनको मिलते रहेंगे। और वो उसी तरीके से education व्यवस्था है दोस्तों, आपको साइकिल मिल जाएगी, कपड़ा मिल जाएगा, आपको खाना मिल जाएगा, लेकिन आपको education नहीं दी जाएगी। क्यों? क्योंकि जिस समय आप education लीजिएगा उस समय आप रॉबस्ट हो जाइएगा, मजबूत हो जाइएगा। दोस्तों इसी के साथ मैं अपने इस वीडियो में समाप्ति की ओर है। मैं आप सभी को यही बताना चाहता हूं दोस्तों कि शिक्षा एक ऐसी मां का दूध है जो बच्चा पढ़ जो बच्चा इसे पीता है दहाड़ता है। ये बात कई मरतबा आपको सुनने को मिली होगी। मैं फिर से आज यही कहना चाहता हूं कि सोनू पढ़े आगे बढ़े, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उस 35 लाख बच्चों के विषय में भी आप सोचें। धन्यवाद दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों। शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।